Hello everyone, welcome to Quant Study. अगर आप JKSSB class 4 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट टैब में जाके JKSSB class 4 general awareness, maths, reasoning इन प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि आप हमसे Facebook, Instagram और Telegram पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। Telegram पर रेगुलरली क्विजेस कंडक्ट करते हैं, तो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। इन सब सोशल मीडिया के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो बेसिक रीजनिंग सेक्शन जो है which is of 20 marks out of the total 100 marks, इसका जो सिलेबस है ये आप देख सकते हैं। इस सिलेबस में से वेन डायग्राम के लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं, डायरेक्शन सेंस कवर हो चुका है, एनालॉजीज स्टार्ट हो चुका है, कल ही स्टार्ट हुआ है। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है आप प्लेलिस्ट में जाकर एनालॉजीज की वीडियो देख सकते हैं। और आज RELATIONSHIP CONCEPTS टॉपिक जो है ये मैं स्टार्ट करवा दूंगी, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो यूज़ की जाती है ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो ये तो कुछ बहुत इजी सी चीज़ें हैं, जैसे कि फादर या मदर की मदर है तो she is grand mother, father या मदर के फादर इज़ ग्रैंड फादर। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो फादर की सिस्टर है या मदर की, उसको आंट ही बोलेंगे। उसी तरह से अगर ब्रदर होगा तो अंकल ही बोलेंगे। तो अगर कोई लड़का बोल रहा है कि माय फादर्स सन, तो क्या हो सकता है, वो खुद हो सकता है या उसका ब्रदर हो सकता है। उसी तरह से अगर कोई लड़की कह रही है कि he is my father's son या मदर्स सन, तो वो उसका ब्रदर ही होगा, ठीक है। उसी तरह से फादर या मदर की डॉटर होगी तो वो कौन होगा, या तो जो बोल रहा है वो खुद होंगे या फिर उनकी सिस्टर होंगी, ठीक है। सिमिलरली ये कुछ और रिलेशनशिप्स हैं, जैसे अगर एक पर्सन कह रहा है she is my sons wife, अगर उसके बेटे की वाइफ है तो वो कौन होगी, daughter in law. Similarly daughter's husband यानी बेटी का हस्बैंड वो सन इन लॉ होगा। उसी तरह से हस्बैंड या वाइफ की सिस्टर, ठीक है, वो हो गई sister in law. Similarly husband या वाइफ का जो ब्रदर होगा वो होगा ब्रदर इन लॉ। उसी तरह से अगर ब्रदर या सिस्टर का सन नेफ्यू, ब्रदर या सिस्टर की डॉटर नीस। उसी तरह से अंकल और आंट की डेफिनेशन तो हमने देख ली थी कि मदर या फादर के अगर ब्रदर है तो अंकल, सिस्टर है तो आंट, ठीक है। अब उनमें से किसी का भी सन या डॉटर होगा तो वो आपके कज़न्स होते हैं। यहाँ पे कज़न ब्रदर या कज़न सिस्टर यूजुअली नहीं लिखा जाता है, ये जेंडर न्यूट्रल टर्म यूज़ की जाती है जो कि है कज़न। साथ ही अगर सिस्टर का हस्बैंड है तो ब्रदर इन लॉ, ब्रदर की वाइफ है तो सिस्टर इन लॉ। ये रिलेशनशिप आ गया। अगर आपका 3 की जगह 4 जनरेशन्स आ रही हैं तो ये ग्रेट वर्ड जो है हम ऐड कर देते हैं। सो RELATIONSHIP क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम कुछ सिंबल्स यूज़ करते हैं। वो सिंबल्स क्या हैं? अगर आपने कहना है कि एक मेंबर है ए और एक फैमिली का मेंबर है बी, ए जो है he is male and B she is female, ठीक है।
तो इस तरह से ए के ऊपर प्लस का साइन बना देंगे तो वो मेल हो जाएगा, माइनस का साइन बना देंगे तो फीमेल। अगर हमें मैरिड कपल शो करना है, A and B are married couple, तो इनको हम इस तरह से डबल लाइन से सेपरेट कर लेंगे, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, दे आर मैरिड कपल। अगर हमें सिबलिंग रिलेशनशिप बताना है, सपोज सी और डी दो लोग हैं जो कि सिबलिंग्स हैं, तो इनको जो है हम सिंगल लाइन से सेपरेट करके लिख देंगे, तो ये सिबलिंग रिलेशनशिप आ जाएगा। अब इसमें क्या हो सकता है, या दोनों ब्रदर्स हो सकते हैं, या एक ब्रदर एक सिस्टर हो सकती है, या फिर दोनों सिस्टर्स होंगी। तो इस तरह का कोई भी रिलेशनशिप है उसको सिंगल लाइन से, और हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है तो उसको डबल लाइन से सेपरेट। ऑल्सो एक बात याद रखनी है, फीमेल के लिए हम माइनस साइन यूज़ करेंगे, मेल्स के लिए प्लस साइन यूज़ करेंगे, और इन्हीं को यूज़ करके आगे सारे क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में मैंने 10 टू 12 क्वेश्चंस रखे हैं on the basis of blood relationships, तो आप इसको पूरा ज़रूर वॉच कीजिए, सारे क्वेश्चन सॉल्व कीजिए सो दैट आपकी प्रैक्टिस हो जाए, आप बहुत कंफर्टेबल हो जाएं बेसिक्स के साथ। अभी तक हम बात कर रहे थे सेम जनरेशन के ब्लड रिलेशंस की, जैसे हस्बैंड या वाइफ हो गए या ब्रदर सिस्टर हो गए। तो आप देख सकते हैं फादर सन रिलेशनशिप दिखाना है तो वो वर्टिकल लाइन से फादर ऊपर सन नीचे। तो अब देखते हैं इन नोटेशंस को क्वेश्चंस में कैसे यूज़ करना है। So this is your question number 1। तो ये क्वेश्चन देखते हैं, ए जो है वो सिस्टर है बी की, तो ए पे माइनस साइन और सिंगल लाइन से सेपरेट कर दिया। सी जो है बी की मदर है, तो वर्टिकल लाइन से उसको एक जनरेशन ऊपर दिखा देंगे और सी पे माइनस का साइन लगाएंगे। आप ध्यान से देखो, बी पे मैंने अभी प्लस माइनस नहीं लगाया क्योंकि अभी स्पेसिफाई नहीं हुआ है। तो लेट्स सी, डी जो है सी के फादर है, तो सी के भी एक जनरेशन ऊपर जाएंगे और फादर है यानी कि मेल, तो प्लस का साइन। अब बोला गया है ई जो है वो डी की मदर है, यानी डी से भी एक जनरेशन ऊपर जाएंगे हम। हमें पूछा क्या है, रिलेशनशिप पूछा था ए और डी का। जब हमें पूछा है how is A related to D, तो हम क्या करेंगे, हम डी से होते हुए ए पे जाएंगे अपनी डायग्राम में। तो देखते हैं डी से होते हुए ए पे कैसे जाना है। डी की डॉटर है सी और सी के बच्चे हैं बी एंड ए। बी का जेंडर नहीं पता, बट ए जो है वो सी की डॉटर होगी, राइट। तो डी के हिसाब से देखो, सी इज द डॉटर और सी की भी डॉटर है, यानी डॉटर्स डॉटर वो क्या होती है, ग्रैंड डॉटर। तो आपका आंसर आ जाएगा option D. Let's see question number 2, A is the brother of B, तो ए जो है वो मेल है और ये ब्रदर है किसका, बी का। पहले हम देखेंगे B is the son of C, यानी बी मेल हो गया और वो किसका सन है, सी का।
अब वापस आते हैं सेकंड स्टेटमेंट में जहां लिखा था C is the sister of D. तो सी सिस्टर है यानी कि सी पे माइनस का साइन और सिस्टर किसकी है, डी की। अब पूछा है how is C related to A. C A से कैसे रिलेटेड है? अगर आप देखो ए और बी जो है ये ब्रदर्स हैं और बी की जो मदर है शी इज सी, यानी सी अगर बी की मदर है तो सी ए की भी मदर होगी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, मदर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, ये सेम ही था तो यहाँ पे बना लेते हैं A is the brother of B, B is the son of C and C is the sister of D. अब देखते हैं हमें पूछा क्या गया है, how is D related to A. हमें डी और ए का RELATIONSHIP पूछा है। डी का RELATIONSHIP ए के साथ बताना है तो ए से स्टार्ट करके डी की तरफ जाएंगे। ए की मदर है सी और मदर के ब्रदर या सिस्टर होगी डी, यानी अगर मदर के ये ब्रदर हुए तो अंकल या आंट, तो यानी हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा बी और डी ऑप्शन, अंकल या आंट में से कोई एक। अगर ऐसा ऑप्शन नहीं है तो आप ऑप्शन चूज करेंगे नन ऑफ दीज ऑप्शंस, उसके अकॉर्डिंग चूज करेंगे, बट हम स्पेसिफिकली नहीं बोल सकते कि अंकल होगा या आंट होगा, ठीक है। Let's see question number four. A and B are a married couple, तो हम बना लेते हैं डबल लाइन से ए और बी मैरिड कपल। अब बोला है ए बीइंग द हस्बैंड, यानी ए जो है वो मेल होगा, बी होगी फीमेल। अब बोला है D is the only son of C who is the brother of A, यानी सी जो है वो ए का ब्रदर है, तो यहाँ पर हम सी बना लेते हैं सिंगल लाइन से सेपरेट करके, और डी जो है वो सी का सन है, ओनली सन है। आगे हमें बोला गया है E is the sister of D, D की एक सिस्टर है जिसका नाम है ई। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, how is E related to C. तो यहाँ पे हम डायरेक्टली देख सकते हैं कि अगर ये दोनों ब्रदर सिस्टर हैं and C is the father, तो हमें ई का रिलेशन पूछा गया है सी से, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सी से होते हुए ई की तरफ जाएंगे। तो सी से होते हुए देखना है तो सी के अकॉर्डिंग देखो तो ई क्या है, डॉटर। आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी डॉटर। ई का क्या RELATIONSHIP है, E is the daughter of C. So let's see question five. A is the brother of B, तो ए मेल है उस पर प्लस का साइन बना दिया, बी का जेंडर नहीं पता। सेकेंड लाइन देखते हैं, B is the wife of C, यानी बी फीमेल हो जाएगी और वाइफ है यानी डबल लाइन से सेपरेट करेंगे, किसकी वाइफ है, सी की वाइफ। सी कौन है, सन है पी का, तो सी मेल है और सन किसका है वो, पी का। पी कौन है, वाइफ है क्यू की, यानी पी फीमेल है और वाइफ है, यानी डबल लाइन से सेपरेट करो और क्यू लिख दो।
अगर P is the wife तो Q husband होगा, तो यहाँ पे प्लस साइन बना सकते हैं, ठीक है। अब पूछा है how is A related to C, तो इसको कैसे देख सकते हैं, C से होते हुए C के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है A क्या है। तो C के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, C की वाइफ है B और वाइफ का ब्रदर, तो वाइफ का ब्रदर कौन होता है, brother in law, option D आ जाएगा। So again same question, but end में हमें पूछा क्या गया है, how is B related to Q, B का RELATIONSHIP Q के साथ। तो अगर आप यहाँ ध्यान से देखो कि P and Q husband wife है जिनका सन है C, ठीक है, यानी Q का सन है C और सन की वाइफ है B, तो सन की वाइफ कौन होती है, सन की वाइफ होती है डॉटर इन लॉ। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, डॉटर इन लॉ। तो क्वेश्चन सेवन में पूछा गया है how is Q related to B, तो Q का RELATIONSHIP B के साथ देखना है, तो B के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, B के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, B का हस्बैंड है C और हस्बैंड के फादर है Q। हस्बैंड के फादर कौन होते हैं, he is father in law, ठीक है। ऑप्शंस में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, बट इसका आंसर क्या होगा, Q is the father in law of B। B कौन है, daughter in law of Q, daughter in law of P, ठीक है। Q B का फादर इन लॉ है और P कौन है, मदर इन लॉ, B के हिसाब से देखो तो। Let's say question number eight, हमें बोला गया है M जो है वो फादर है O के, ठीक है, M मेल है, O का जेंडर नहीं पता। साथ ही बोला है P जो है वो सन है किसके, Q के, ठीक है। N जो है ब्रदर है M के, M के ब्रदर यानी सिंगल लाइन से आप N बना लो और प्लस का साइन, ठीक है। अब बोला है O अगर सिस्टर है P की, यानी O सिस्टर हो गई P की, सिंगल लाइन से इसको सेपरेट कर लो। तो क्वेश्चन पूछा है how is N related to Q, तो ये कैसे सॉल्व होगा। अगर आप देखो ये दोनों जो है P और O, ये है ब्रदर और सिस्टर, और M इनके फादर है और P Q के सन, यानी ये जो है मैरिड कपल हो जाएगा, Q मदर हो जाएगी। अब हम देख सकते हैं N और Q का रिलेशन, Q के पर्सपेक्टिव से देखना है N क्या है। Q के हस्बैंड M, हस्बैंड के ब्रदर N, हस्बैंड के ब्रदर क्या होते हैं, ब्रदर इन लॉ, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। पूछा क्या गया है, how is Q related to O। तो अगर आप ध्यान से देखो O के पर्सपेक्टिव में, तो ये पेरेंट्स हैं, मदर और फादर, और ये दो उनके बच्चे हैं, सन एंड डॉटर। P उनका सन है, O डॉटर है। पूछा क्या गया है, Q का क्या रिलेशन है, Q कौन है, तो Q is the mother.
of O. तो आंसर आपका आ जाएगा option C mother. Question number 10 में बोला है A and B are brothers, तो हम बना लेते हैं, यानी दोनों ही भाई हैं, ए भी मेल है बी भी मेल है। नेक्स्ट लाइन देखते हैं, A's son is D's brother, यानी ए का कोई सन है जिसका हमें अभी नाम नहीं पता, वो कौन है? डी का ब्रदर। ब्रदर किसका है वो? डी का। इतना बना लिया। अब इस लाइन पे आते हैं, C and D are sisters, यानी ये डी जो है ये फीमेल है और इसकी एक सिस्टर है सी, ठीक है, और ये इनका एक भाई है जिसका हमें नाम नहीं पता। जो डायग्राम बनी है वो ये है कि ए जो है वो फादर है इन तीन बच्चों का और इन फादर के एक भाई हैं बी, ठीक है, ये क्लैरिटी मिल गई। अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछा है, how is B related to C. B का RELATIONSHIP सी के साथ देखना है, तो सी के पर्सपेक्टिव में देखो कि अगर ए जो है वो डी और सी दोनों का फादर है, यानी सी के फादर हैं ए और इन फादर के ब्रदर हैं बी, फादर के ब्रदर कौन होते हैं? अंकल। तो बी का RELATIONSHIP क्या है? B is the uncle of C. Question 11 देखते हैं, यहाँ पे पूछा गया है how is D related to B. D का RELATIONSHIP पूछा है बी के साथ, यानी बी के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना है। तो बी का एक ब्रदर है, इस ब्रदर की बेटी डॉटर है डी, तो ब्रदर की जो डॉटर होती है वो कौन होती है? नीस। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। तो दिस इज क्वेश्चन 12 जिसमें दिया है A and B are married couple. ऐसा ही क्वेश्चन हमने पीछे स्लाइड्स में देखा था, बट इसमें आपसे पूछा क्या गया है, ई का RELATIONSHIP पूछा गया है ए से। तो इसका आंसर आप कमेंट्स में बता सकते हैं। This is your try this yourself question, तो आप इसको ज़रूर सॉल्व करके कमेंट्स में आंसर बता सकते हैं। So that's all for the lecture 1 of blood relations. हम ब्लड रिलेशंस के और क्वेश्चंस देखेंगे थोड़े डिफरेंट टाइप के, वो हम देखेंगे लेक्चर 2 में। Thank you so much for watching everyone, God bless you.